आपसे विवाद के चलते मगलवार शाम गीता भावन शेत्र इस्तितर फेडरल बैंक में गाड द्वारा गोली चलाने से शेत्र में संसनी फैल गे गाड की गोली से तीन लोग घायल हो गया है जिने उपचार के लिए अस्पतार में भरती किया गया है मामले में पुलिस ने गाड को गिरफतार कर पूछतार शुरू कर लिए घटना संयोगिता गंज थाना शेत्र के रतलाम कोठी की है यहां इस्तित फेडरल बैंक में उस समय अफरा तफरी मच गई जब बैंक के गाड ने गोली चला दी गोली लगने से तीन युवक घायल हो गए पुलिस ने बैंक के गाड राजभान सिंग को गिरफतार कर लिया है दरसल बैंक के गाड राजभान का दीपक पाटिल अशोक पाटिल और संदीप सोलंकी से किसी बात को लेकर विवाद हुआ जिसके बाद गाड राजभान ने जमीन के तरफ गोली चला दी जिससे निकले छर्रे से दीपक अशोक और संदीप घायल हो गए बैंक के पास एक गुम्टी है जहाँ पर ये तीनों आकर रोजाना खड़े होते थे घटना से पहले भी ये तीनों वहाँ पर खड़े हुए थे तब गाड ने मना किया इसी बात को लेकर गाड राजभान और घायलों में विवाद हुआ था गाड ने डराने के लिए जमीन पर गोली चलाई थी जिसके छर्रे तीनों को लगे हैं पोलिस ने गाड राजभान सिंग को गिरफतार कर लिया है और उसकी बंदूग भी चप्त कर ली है वहीं घायलों को गोकुल्दास और एमवाई हॉस्पिटल में उपचार के लिए भेजा गया है जितनी जनकार लेगी वो इतनी है कि गाड के हाथ से गोली चली है और किसी के पेर में लगी है जगडा हुआ जगडा चला था बाहर को गाड से जगडा बाहर को बैंक में अब्ला करने कि इस तरह का तो तत्थ्य सामने निया है कि बैंक का पर्माइन करमेचारी नहीं है कोई एजेंट टाइप के हैं जो नाम आया सर उसका गाड सायद पता नहीं है गाड पता लगाना प्रमेट सिद्ध यहीं आगया हूं सर का नाम पता संदीप सोलंकी है आपका परिश्य दूदीए संदीप पते लूँ